दोस्तों, मैं Dr. Darbesh आप सबका स्वागत करता हूं। उम्मीद करता हूं आप लोग सेहतमंद रहोगे, एक अच्छी ज़िंदगी जीने के लिए हमेशा प्रयास करते रहोगे, क्योंकि मोटिवेशन एक ऐसी चीज़ है जो हमारे जीवन को आगे बढ़ने के लिए एक तरह से ऊर्जा देता है। जब हम डिप्रेसिव होते हैं, स्ट्रेस एंजाइटी में जाते हैं, मन हमारा प्रफुल्लित नहीं रहता, हम अलग-अलग तरीके से चिंता और तकलीफ दिमागी तौर पे खास करके उलझन ये सब में पड़े रहते हैं, तो आगे बढ़ना दोस्तों मुश्किल हो जाता है, क्रिएटिविटी दोस्तों ख़त्म हो जाती है। तो किसी की बात कभी-कभी, चाहे एक वीडियो होना क्यों, किसी की आवाज़ हमारी परेशानी को कहीं ना कहीं कुछ हद तक कम कर देता है। मैं जो कोशिश करता हूँ आप लोगों के लिए वो है कि आप अपने आप में कॉन्फिडेंस लेवल को बढ़ाते हुए कभी भी अपने आप को छोटा ना समझ के, बीमारी के ऊपर हावी होते हुए, Acupressure के माध्यम से हो, आयुर्वेदिक होम ट्रीटमेंट के माध्यम से हो, योगा के माध्यम से हो, नेचुरोपैथी के माध्यम से हो, कुछ ना कुछ प्रयास करके बिना दवाई के, बिना अस्पताल जाए आप फिट रहें और आपका परिवार को फिट होने में, हेल्दी होने में, निरोग रहने में दोस्तों हेल्प करें। तो आज का वीडियो दोस्तों शुरू करता हूं। आशा करता हूं कि आप लोग सबको ये वीडियो से डेफिनेटली लाभ होगा। आज मॉर्निंग में एक पेशेंट आए थे, वहीं से मुझे लगा कि ये वीडियो मुझे बनानी चाहिए। उनको दो बार हार्ट अटैक हो चुका है, 2010 में और 2014 में, यानी करीबन 55-56 साल के उम्र में दो बार हार्ट अटैक को उन्होंने झेल चुके हैं। उसके बाद भी कई सारी जैसे समस्या है जिसके कारण वो मेरे पास आए थे और उनका इलाज हमने पूरा प्लानिंग की है और वो जो तरीका था उनमें से एक चीज़ मैंने उनको सजेस्ट किया जो आप लोगों से भी साझा करता हूं। दोस्तों एक चीज़ याद रखो, अगर आपका गैस्ट्राइटिस हमेशा रहता है, Liver में अगर कोई भी खराबी है, साथ में आपका हार्ट में भी प्रॉब्लम है, या आपको लगता है कि हाँ थोड़ा-थोड़ा उसमें गड़बड़ी महसूस हो रहा है, या फिर डॉक्टर आपको कहे हैं कि हार्ट का थोड़ा केयर करें, तो आज का वीडियो में दोस्तों मैं आपको ऐसा टिप्स दूंगा जो अप्लाई करके आप जिंदगी भर दोस्तों सेहतमंद रह सकते हो। यानी Liver भी अच्छा रहेगा, हार्ट भी अच्छा रहेगा, हार्ट अटैक कभी नहीं होगी। और दूसरा है कि Liver सोरियासिस से आपको जूझना नहीं पड़ेगा, इससे आपकी डेथ नहीं होगी। यानी दो अहम पार्ट हमारे शरीर का, उसको कैसे आप अच्छे से मेंटेन करोगे और सेहतमंद रहोगे। दोस्तों ऐसे हजारों टिप्स मैं अपनी किताब my health in my hand में, हिंदी अंग्रेजी दोनों लैंग्वेज में, 600 पेज की किताब 2500 टिप्स, ये online अमेजन पे ऑलरेडी उपलब्ध है। जिस प्रयास के आधार पे किताब बन के आता है मेहनत से, उम्मीद करता हूं जो लोग हमें प्यार करते हो या फिर मेरे से जुड़े हुए हो और साथ साथ आपको लाभ होती है वीडियो से, Acupressure दबा के प्रेशर दे के स्टिमुलेट करके आपको फायदा पहुंच रहा है, उन सबसे सजेस्ट करूंगा, उन सबको आह्वान करूंगा रेफरल बुक जरूर रखें, चाहे एक कोई भी किताब आप अपने घर में रखिए, कोई भी लैंग्वेज में। दोस्तों आज का वीडियो को शुरू करता हूं। पहली बात है, कि जो लेफ्ट साइड हमारा है वो हमारा हार्ट का साइड है, यानी हार्ट हमारा लेफ्ट में है, Liver दोस्तों हमारा राइट में है। इसलिए दोनों को अगर आप सेहतमंद रखना चाहते हो, स्टिमुलेट आप करना चाहते हो इसके पॉइंट को, तो पहला पॉइंट होता है दोस्तों आपका Liver, वो है आपका राइट पाम लिटिल फिंगर के ये देखो नीचे, यहाँ पे मैं पूरा स्पॉट बनाया हूं, अच्छे से देखो। सुबह उठते ही दोस्तों कम बीमारी है तीस बार, ज्यादा बीमार हो तो पचास बार इसको दबानी है। और उसी तरीके से लेफ्ट साइड में आपका हार्ट है, यहां देखो पॉइंट बनाया हूं, बीमारी नहीं है तीस बार, अगर बीमार हो तो दोस्तों पचास बार कम से कम इसको दबानी है। सेम चीज रिपीट करनी है दोस्तों शाम को, यानी सोने के पहले हो या फिर इवनिंग के समय में हो, आपको कम से कम तीस से पचास बार ये दोनों पॉइंट को दोस्तों दबानी है। इससे भी इंपॉर्टेंट बात आपको मैं कहना चाहता हूं जो आज के पेशेंट को मैंने सजेस्ट किया, सीवियर गैस्ट्राइटिस उनको था, आज का आज वो बैठना उनके लिए मुश्किल हो रहा था, हार्ट में थोड़ा सा कंजेक्शन फील हो रही थी, हल्का सा पेन हो रहा था। मैंने उनको एक छोटा सा एक्सरसाइज कराया, पंद्रह मिनट में दोस्तों उनको राहत मिली। वही चीज आपसे मैं शेयर करता हूं, आप जरूर करें, आपको लाभ होगी। कैसे? सुबह उठते ही पॉइंट पहले दबा लेना, उसके बाद इसी पॉइंट को दबाते हुए आपको गहरी सांसें लेनी है। कैसे? ये लिए, फिर पॉइंट छोड़े और सांस भी बाहर निकाले, फिर से सांस लो, पॉइंट दबाओ और सांस बाहर निकालो और पॉइंट छोड़ो। ऐसे कम से कम 20 टू 30 टाइम्स दोस्तों आप करिए Liver साइड, यानी राइट पाम में ये पॉइंट को आप दबाओ और सांस लो, एक सेकंड दो सेकंड रोको, फिर इसको छोड़ो, यानी सांस के साथ ये पॉइंट को फिर से दबानी है। पहले आपने क्या किए, पॉइंट को डायरेक्ट स्टिमुलेट कर दिए, प्रेशर दे दिए, फिर सांस के साथ दोस्तों किए ऐसा ही हार्ट का पॉइंट दबाओ, सांस अंदर लो, फिर सांस बाहर छोड़ो और पॉइंट छोड़ो, ढीला करो, फिर से सांस लो और सांस बाहर, पॉइंट को थोड़ा लूज किए, यानी पॉइंट दबा के आपको सांस लेनी है, पॉइंट को थोड़ा ढीला छोड़ो और सांस बाहर निकालो। तीस से पचास बार दोस्तों करो, यानी टोटल 60 टू 100 टाइम्स आपका ये स्टिमुलेशन मिला, एक डायरेक्ट और एक सांस के साथ। ऐसे अगर दोस्तों करते हो, अगर आपका हार्ट में ब्लॉकेज है तब भी ठीक हो जाएगी, अगर आर्टेरी आपकी ब्लॉक हो रही है तब भी दोस्तों ठीक हो जाएगी। अगर आपका स्टंट डला हुआ है, जैसे वो सार जिनका एग्जाम्पल दे रहा हूं, दो स्टंट तो ऑलरेडी डले हुए हैं दो हज़ार दस और दो हज़ार चौदह में, तब भी प्रॉब्लम है दोस्तों, क्योंकि अलग-अलग तरीके से हम जो जिंदगी जीते हैं उसमें कई सारा प्रभाव रहता है। उस प्रभाव को खत्म करने के लिए ये दो पॉइंट दोस्तों आपको बड़ा हेल्प करेगा।
विश्वास करना पड़ेगा और उसी विश्वास के साथ जिंदगी भर दोस्तों आपको करना है ये दोनों पॉइंट का स्टिमुलेशन। सीधे स्टिमुलेट करो, सांस के साथ करो। मैं कह रहा हूं, वादा है मेरी, जो मुझे मानते हो उनको लाभ होगा, होगा और होगा। जो लोग प्रैक्टिस करते हो उनके लिए भी सजेशंस है कि अपने पेशेंट को प्रैक्टिस करा के देखो अपने सेंटर में, लाभ होना तय है। चाहे आप एलोपैथी डॉक्टर भी हैं, आयुर्वेदिक है, होम्योपैथी है, अपने पेशेंट को अपने सामने बिठा के कराओ और उसके बाद उनको एक बारी अगर वो समझ ले चीज़, फिर वो घर जाके करें। आप पंद्रह दिन में, बीस दिन में पूछिए उनको कितना लाभ हो रहा है। दोस्तों लाभ ही लाभ है। हार्ट पॉइंट, लिवर पॉइंट आपको दिखाया, साथ में ब्रीदिंग Technique आपको समझाया। लास्ट में एक बार और दिखा देता हूं। आप हार्ट साइड स्पीड में अगर आप करना चाहो ऐसे करोगे, अगर एक एक सेकंड रोकना है तो जैसे पहले मैंने बताया वो करना है। सुबह के टाइम में अच्छे से करिए, ज़बरदस्त तरीके से करिए। तीस से शुरू करके पचास करो, पचास से बढ़ा के सौ करो दोस्तों, कोई बुराई नहीं है। ऐसा लाभ होगा कि आप मुझे डेफिनेटली व्हाट्सअप करने के लिए मजबूर हो जाओगे। कमेंट बॉक्स में ज़रूर डालें। वीडियो को दोस्तों अच्छे से देखा करो, चौदह सौ से ज़्यादा वीडियो हो चुका है, आप ही के लिए है, आपके फ़ायदे के लिए है। यार दोस्त के बीच में शेयर करें और सबसे अच्छी बात है दोस्तों, सब्सक्राइब करो, बेल आइकन बजाओ, जिससे आपका ज़िंदगी बिना अस्पताल जाए, बिना दवाई के एक अच्छी ज़िंदगी आप जी सको। अच्छी अच्छी किताब पढ़ें, चाहे मेरी किताब हो ना क्यों, किताब दोस्तों बहुत अच्छी चीज़ होती है। केमिकल युक्त दवाई से अच्छा है, बार बार लैब टेस्ट में हज़ारों रुपया खर्च करने से अच्छा है कि आप अच्छी किताब से फ़ायदा उठाएं और अपने आप को नेचुरली दोस्तों फिट रखें। आशा करता हूं किसी और नए वीडियो के साथ फिर उपस्थित होऊंगा, तब तक इंतजार करें। Thank you very much. जय हिंद, जय भारत।